नमस्कार बच्चों, आज हम कवि सुमित्रा नंदन पंत द्वारा लिखी हुई कविता जन्मभूमि पढ़ेंगे। जन्मभूमि कविता में कवि हमें भारत भूमि की विशेषताओं से अवगत कराना चाहते हैं। कवि कहते हैं कि ये धरती ऋषियों की तपोभूमि है। यहाँ के निवासी समस्त संसार को अपना परिवार मानते हैं। जननी जन्मभूमि प्रिय अपनी, जो स्वर्गदपि चिरगरीयसी। कवि कहते हैं कि ये धरती जिस पर मैंने जन्म लिया है, वो स्वर्ग से भी महान है। जिसका गौरव बाल हिमाचल, स्वर्णधरा हस्ती चिर श्यामल, ज्योति ग्रथित गंगा यमुना जल, वो जन जन के हृदय में बसी। हमारी भारत की उत्तर दिशा में हिमालय पर्वत है, जो हमारी भारत माता के माथे का गौरव और शान का प्रतीक है। हमारी जन्मभूमि हमेशा हंसती और हरी भरी रहती है। जब खेतों में फ़सलें पक जाती है तो ऐसा प्रतीत होता है कि धरती ने सुनहरा रूप धारण कर लिया है। हमारी जन्मभूमि पर बहने वाली पवित्र नदियों के जल को देखकर ऐसा लगता है कि वह उन्नति के प्रकाश से भरी हुई है, लदी हुई है। इन नदियों के जल से किसान अपने खेतों को सींचता है और हमारी धरती सोना उगलती है। इसीलिए भारत माता प्रत्येक भारतवासी के हृदय में बसी है। शांति निकेतन जहाँ तपोवन, ध्यान अवस्थित हो ऋषि मुनिगण, चिद नभ में करते थे विचरण, जहाँ सत्य की किरणें बरसी। यहाँ के वन शांति निकेतन जैसे हैं। भारत माता ऋषि मुनियों की पावन स्थली है। हमारी जन्मभूमि के वनों में ऋषि मुनि तप करते हैं, क्योंकि भारत देश में शांति को महत्व दिया जाता है। इन वनों में शांति है और ऋषि मुनि अपने तप से इस धरती पर शांति और सत्य की खोज करते हैं। भारत देश के ज्ञानी सत्य और सच्चाई की खोज में अंतरिक्ष पर भी पहुँच गए हैं।
आज युद्ध जर्जर जगजीवन पुनः करेगा मंत्रोच्चारण, वह वसुधैव बना कुटुंबकम, उसके मुख पर ज्योति नवल सी। जननी जन्मभूमि प्रिय अपनी, जो स्वर्गदपि चिरगरीयसी। कवि कहते हैं, युद्ध के कारण अर्थात अनेक समस्याओं के कारण लोगों का जीवन अस्त व्यस्त सा हुआ है, टूटा फूटा सा हुआ है। हमें अनेक समस्याओं से जूझना पड़ रहा है, इसलिए हमें एकता के सूत्र में बंधकर सारे संसार को अपना परिवार समझकर इन बाधाओं का सामना करना है, जिससे हमारी भारत माता के मुख पर एक नई मुस्कान, एक नई रोशनी आएगी। ये जो जन्मभूमि है मेरी, जहाँ मैंने जन्म लिया है, ये स्वर्ग से भी महान है, स्वर्ग से भी श्रेष्ठ है।